नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आज आप सबके लिए एक नई नर्सिंग ऑफिसर वैकेंसी लेके आ गया हूँ। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं और परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर वैकेंसी ये होने वाली है। इस वैकेंसी को जिपमर पांडुचेरी ने निकाला है। सबसे पहले आपको जिपमर पांडुचेरी की ऑफिशियल साइट पे आना है, उसके बाद में अनाउंसमेंट के सेक्शन में चले जाना है। जैसे ही आप अनाउंसमेंट पे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपके पास सामने कई टैब आ जाएंगे जिसमें जॉब को आपको ओपन कर लेना है। जॉब के सेक्शन पे ओपन करते ही साइट है वो रीडायरेक्ट हो जाएगी और आपके सामने direct recruitment for various group B and C post, इसमें नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है और काफ़ी अन्य पोस्ट भी होने वाली है। एडवर्टाइजमेंट आज 3 मार्च 2022 को ये पब्लिश हुआ है और न्यूज़पेपर की जो कटिंग है वो भी आ चुकी है और डिटेल एडवर्टाइजमेंट भी अपने सामने आ चुका है। अपने इस एडवर्टाइजमेंट को यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड करने के बाद में ए टू जेड पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सबसे पहले अपने देख लेते हैं, जिपमर पांडुचेरी की ओर से निकली हुई वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है, ग्रुप बी और सी की ये वैकेंसी होने वाली है। सभी कैंडिडेट्स जो परमानेंट वैकेंसी का वेट कर रहे हैं उनको बहुत बहुत बधाई, तैयारी में लग जाना है साथियों। अब सबसे पहले अपने इंपॉर्टेंट डेट्स है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आपको इस लिंक से भरे जाने हैं और 10 मार्च 2022 को सुबह 11 बजे से जो लिंक है वो एक्टिव हो जाएगा और आपको 30 मार्च 2022 तक का टाइम दिया जाएगा। साढ़े चार बजे तक का आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद में आपको एग्ज़ाम के लिए हॉल टिकट है वो आपको 11 अप्रैल 2022 को यहाँ पे मिल जाएगी और एग्ज़ाम की डेट भी यहाँ पे आ चुकी है, 17 अप्रैल 2022 संडे के दिन आपकी यहाँ पे एग्ज़ाम होने वाली है नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए। अलर जो कैंडिडेट्स की पोस्ट है वो अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं साथियों। उसके बाद में यहाँ पे काफ़ी चीज़ें हैं, तो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देता हूँ। टोटल यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर की जो कितनी पद है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो टोटल 106 पोस्ट यहाँ पे होने वाली है। अनरिजर्व की 52 है, ईडब्ल्यूएस की 13 है, ओबीसी की यहाँ पे 20 पोस्ट है, एससी की यहाँ पे 10 पोस्ट है और एसटी की 11 पोस्ट यहाँ पे होने वाली है। इसके अलावा dental, mechanical, anaesthesia technician, stenographer grade second और जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की भी पोस्ट है। कैंडिडेट अपने हिसाब से देख सकते हैं। यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है उसके लिए यहाँ पे 80-20 का रेशियो यहाँ पे दिया गया है। उसमें लिखा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स है वो यहाँ पे अप्लाई होने वाले हैं। तो मेल कैंडिडेट्स के लिए बुरी खबर है, लेकिन साथियों कम पोस्ट है, तैयारी करके आप भी लग सकते हो। यहाँ पे एक सर्विसमैन के बारे में भी बता दिया गया है कि 4 पोस्ट इनके लिए होने वाली है। क्वालिफिकेशन क्या होगी नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए, उसमें लिखा है डिग्री और डिप्लोमा होना चाहिए आपका जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी में। उसके बाद में आप रजिस्टर्ड नर्स मिडवाइफ होने चाहिए। उन्नीस सौ सैंतालीस का जो स्टेट नर्सिंग काउंसिल का एक्ट है उसके अकॉर्डिंग। पे लेवल आपको क्या मिलने वाला है, पे लेवल आपको मिलेगा चौवालीस हज़ार नौ सौ प्लस आपका जो सेवन्थ पे मैट्रिक्स है उसके अकॉर्डिंग। और अप टू 35 ईयर्स के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। एज में रिलैक्सेशन है वो आपका यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग रहने वाला है। अब आगे बात कर लेते हैं कि आपका सिलेक्शन इसमें किस तरह से होने वाला है और आपका यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से सिलेक्शन होने वाला है, जिसमें ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पे होगा। सौ नंबर के आपके हंड्रेड है वो क्वेश्चंस आने वाले हैं और नाइन्टी मिनट्स आपको मिलने वाला है। ऑनलाइन टेस्ट होगा, इसमें सौ जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें सत्तर क्वेश्चन है, सत्तर परसेंट वो आपके नर्सिंग के आएंगे। बाकी आपके जनरल्स जो स्किल है, लाइक जनरल नॉलेज है, जनरल इंटेलिजेंस है, जनरल इंग्लिश है और जनरल मैथमेटिक्स है, उनके यहाँ पे तीस क्वेश्चन आने वाले हैं। इस तरह से होने वाला है। स्किल टेस्ट भी साथियों इसमें होने वाला है और जो कि केवल क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए। स्किल टेस्ट में आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, इसके अलावा आपको मेरिट है वो आपकी ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है उसके अकॉर्डिंग बनने वाली है। तो साथियों मोटा मोटी ये इन्फॉर्मेशन हो गई है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे कमेंट करें, मैं आपको कमेंट में पूरी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। सभी नर्सिंग के फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर जरूर कर देना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके पास मेरा बेल आइकन भी दबा दे ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। Thank you.